Hello friends, your welcome to R K Rojgar study. R K Rojgar study YouTube channel में आपका स्वागत है। अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करें, जिससे आपको पता चल सके कि हम किस प्रकार के वीडियो अपलोड कर रहे हैं। और देखिए, इस वीडियो में हम भारत के भूगोल यानी इंडियन जियोग्राफी से बार-बार पूछे जाने वाले Top-25 प्रश्नों को एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर करेंगे। नेक्स्ट पार्ट कमिंग सून। अगर आप लोगों का अच्छा सपोर्ट रहा है तो इसका हम नेक्स्ट पार्ट जल्दी लेकर आएंगे। और join Telegram for free PDF, class की पीडीएफ पाने के लिए टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े। आइए हम टाइम वेस्ट न करते हुए क्लास स्टार्ट करते हैं। सरयू, देखिए प्रश्न नंबर पहला है कि सरयू नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? तो यानी कि सरयू किस नदी के तट पर स्थित है? तो सरयू अयोध्या नदी के तट पर स्थित है। सरयू किस नदी के तट पर है? तो सरयू अयोध्या नदी, अयोध्या सॉरी अयोध्या किस नदी के तट पर है? तो अयोध्या सरयू नदी के तट पर बसा शहर है। अगर पूछेगा विजयवाड़ा, विजयवाड़ा किस नदी पर है? तो विजयवाड़ा कृष्णा नदी पर है। विजयवाड़ा किस नदी पर है? तो विजयवाड़ा कृष्णा नदी पर है। यह कहाँ पर है? तो यह आंध्र प्रदेश में है, एपी यानी आंध्र प्रदेश। जबलपुर किस नदी के किनारे बसा शहर है? तो जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे बसा शहर है। जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे बसा शहर है। जम्बल, जबलपुर कहाँ पड़ता है? तो यह एमपी यानी मध्य प्रदेश में पड़ता है। अहमदाबाद किस नदी के किनारे? और देखिए अयोध्या, तो अयोध्या हो ही गया सरयू। और देखिए बहुत क्वेश्चन ये भी पूछता है कि कोटा किस नदी के किनारे बसा शहर है? कोटा किस नदी के किनारे बसा शहर है? तो कोटा चंबल नदी के किनारे बसा शहर है। सूरत किस नदी के किनारे बसा शहर है? तो सूरत तापी नदी के किनारे बसा शहर है। नासिक किस नदी के किनारे बसा है? तो नासिक गोदावरी नदी के किनारे बसा शहर है। प्रश्न नंबर थ्री, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? यानी कि किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो देखिए इसका ट्रिक बता दे रहे हैं, जी ए टी याद कर लीजिएगा। पहले नंबर पे जी यानी गुजरात, यानी गुजरात की सबसे बड़ी। दूसरे नंबर पर अगर पूछेगा तो ए से आंध्र प्रदेश, और तीसरे नंबर पर अगर पूछेगा तो टी से तमिलनाडु। पहले नंबर पे गुजरात, दूसरे नंबर पे आंध्र प्रदेश और तीसरे नंबर पे तमिलनाडु। तो किसकी तटरेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात की। पूछेगा सबसे छोटी, तो सबसे छोटी है गोवा की। गोवा की तटरेखा भारतीय भारत में से किस राज्य की तटरेखा सबसे छोटी है? तो सबसे छोटी है गोवा की। नेक्स्ट प्रश्न, देखिए हम SSC GD का अपने यूट्यूब चैनल पे एनालिसिस करा रहे हैं। तो देखिए पाँच छः दिन पहले वीडियो अपलोड किए हैं, तो जिस पर प्रेजेंट टाइम में वन के व्यू है, तो आप उसे वीडियो को अगर आप SSC GD का एग्जाम देने वाले हैं तो आपके लिए यह, यह वीडियो भी खास तौर पर बहुत अच्छा परफेक्ट रहेगी। सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत के किस देश में है, किस देश के साथ है? सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत की किस देश के साथ लगी हुई है? क्या पाकिस्तान से, नेपाल से, बांग्लादेश से, भूटान से? तो भूटान से। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? भूटान। और सबसे अगर पूछेगा, ये देखिए कहा है सबसे छोटी, अगर कहेगा कि सबसे बड़ी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है, भारत की सबसे बड़ी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है, तो वो बांग्लादेश के साथ, और सबसे छोटी है भूटान। इन प्रश्नों के प्रैक्टिस करने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, यानी वहाँ से आप इन प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं और सोल्यूशन के लिए बाद में वीडियो देख सकते हैं। हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? यानी कि बताना है कि हिमालय पर्वत किसका उदाहरण है।
क्या हिमालय पर्वत अवशिष्ट पर्वत है? अगर आप SSC GD का एग्जाम देने वाले हैं, जो एग्जाम प्रेजेंट टाइम में चल रहा है, तो उसमें यहाँ से दो प्रश्न आपको एक से दो प्रश्न कन्फर्म बनेंगे, क्योंकि हमारा एग्जाम 22 फरवरी को था तो हम एग्जाम देकर आए हैं, तो वहाँ से यहाँ से प्रश्न बने थे। हिमालय का हमारा में भी पूछा था। देखिए हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? तो हिमालय किसका उदाहरण है? तो हिमालय एक बल, बलित पर्वत है। हिमालय क्या है? तो हिमालय एक बलित पर्वत है। हिमालय एक बलित पर्वत है, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा बांध नर्मदा नदी के तट पर बना हुआ है? तो नर्मदा, नर्मदा नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है? बताना है कि नर्मदा नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है। तो सरदार सरोवर बांध। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? तो सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर है। सरवा, सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर। यह कहाँ है? तो यह गुजरात राज्य में, यह गुजरात के केवड़िया में स्थित है। गुजरात के केवड़िया नामक स्थान पर है। भाखड़ा नांगल, नागार्जुन, कृष्णा नदी पर, हीराकुंड। अब हम आ जाएंगे नेक्स्ट प्रश्न, हीराकुंड महानदी पर। नेक्स्ट प्रश्न, भारत का कौन सा राज्य केसर उत्पादन से संबंधित है? तो भारत के किस राज्य में केसर का उत्पादन होता है? तो वो है जम्मू कश्मीर। भारत का जम्मू कश्मीर, जिसे भारत का स्विट्जरलैंड भी कहते हैं, जिसे भारत का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है, जिसे भारत का जन्नत भी कहा जाता है, तो जम्मू कश्मीर। यह क्लास आप RK ROJGAR STUDY YouTube channel पे देख रहे हैं। आप वीडियो जुड़े तो प्ले लिस्ट एक बार जरूर चेक करें, जिससे आपको पता चल सके हम किस प्रकार वीडियो और कंटेंट दे रहे हैं। भाखड़ा नांगल, हीराकुंड और कोसी परियोजनाएं क्रमशः किस नदी पर है? यानी क्रम से बताना है कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर है, हीराकुंड परियोजना किस नदी पर है और कोसी परियोजना किस नदी पर है, इसका क्रम बताना है। तो आप क्रम से बताना है। तो देखिए भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? तो भाखड़ा नांगल सतलज नदी पर है। और हीराकुंड किस नदी पर है? तो हीराकुंड महानदी पर। और कोसी परियोजना कोसी नदी पर, भाखड़ा नांगल परियोजना सतलज नदी पर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, सतलज, महानदी और कोसी। नेक्स्ट प्रश्न, कर्ण प्रयाग किसका संगम है? बताना है कि देखिए ये, ये क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट पूछे जाते हैं। कर्ण प्रयाग किसका संगम है? तो कर्ण पर Join Teligram for free PDF. तो कर्ण प्रयाग किसका संगम है? तो कर्ण प्रयाग अलकनंदा और पिंडार का संगम है। कर्ण प्रयाग किसका संगम है? तो अलकनंदा और पिंडार का। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा बांध नर्मदा नदी पर बनाया गया है? तो नर्मदा नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है? बताना है कि नर्मदा नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है। तो सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है? तो सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर बना हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न, भारत का कौन सा राज्य केसर उत्पादन से संबंधित है? जम्मू कश्मीर। क्वेश्चन रिपीट हो गया है। नेक्स्ट, हाँ अब नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाए, दो क्वेश्चन यहाँ से रिपीट हो गए थे। क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो देखिए बताना है कि क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। और पूछेगा अगर जनसंख्या के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा राज्य, तो जनसंख्या के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा राज्य हो जाएगा उत्तर प्रदेश। क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। पूछेगा कि जनसंख्या के अनुसार सबसे कम जनसंख्या किस भारतीय राज्य की है, तो सबसे कम जनसंख्या किस भारतीय राज्य की है, तो वह है सिक्किम की। और पूछेगा कि सबसे कम क्षेत्रफल वाला भारत का राज्य, यानी कि देखिए सबसे बड़ा क्षेत्रफल पूछा था तो राजस्थान, और सबसे कम क्षेत्रफल अगर पूछेगा किस राज्य का है, तो वह है गोवा राज्य का। नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाएंगे।
भारत में सिंचाई के तहत, भारत में सिंचाई के तहत सर्वाधिक क्षेत्रफल वाली फसल कौन सी है? तो भारत में सिंचाई के तहत सर्वाधिक क्षेत्रफल वाली फसल कौन सी है? तो वो है धान। यह क्लास आप RK ROJGAR STUDY YouTube channel पे देख रहे हैं। अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो एक बार प्ले लिस्ट जरूर चेक करें। नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य में महानदी डेल्टा स्थित है? तो महानदी डेल्टा किस राज्य में स्थित है? तो महानदी डेल्टा यह उड़ीसा राज्य में स्थित है। महानदी डेल्टा उड़ीसा राज्य में स्थित है। महानदी डेल्टा यह उड़ीसा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में सिंचाई के तहत भारत में कोयले के सबसे बड़े भंडार कहाँ है? तो भारत में देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, यह प्रश्न डायरेक्ट पूछा जाएगा, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। SSC का तो यह फेवरेट प्रश्न है। ये कोयले का भंडार किस भारतीय राज्य में है? तो कोयले का भंडार झारखंड, झारखंड राज्य को भारत का कोयले का भंडार कहा जाता है। अब पूछेगा अगर दूसरे नंबर पे कौन है तो पहले नंबर पे तो है झारखंड, और दूसरे नंबर पर अगर पूछेगा तो दूसरे नंबर पे हो जाएगा उड़ीसा। दूसरे नंबर पे उड़ीसा राज्य है जहाँ कोयले का भंडार पाया जाता है। अब देखिए, अब ये पूछता है, अब हम आज चलिए आगे आ जा रहे हैं क्योंकि वीडियो फिर बड़ा हो जाएगा, ज़्यादा फैक्ट होता है। कौन सा जल निकाय अंडमान और निकोबार से अलग करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। कौन सा जल निकाय अंडमान और निकोबार को एक दूसरे से अलग करता है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दस डिग्री चैनल। देखिए यूपी पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में ये प्रश्न डायरेक्ट पूछा जाता है। तो दस डिग्री चैनल अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। यह भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, भिलाई इस्पात संयंत्र। देखिए भिलाई, बताना है कि भिलाई इस्पात संयंत्र निम्नलिखित में से किस देश की मदद से बनाया गया? देखिए SSC जीडी के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है, जो बाईस फरवरी का एग्जाम हुआ था, जो हम भी देकर आए थे, उसमें यह पूछा था। तो भिलाई इस्पात संयंत्र निम्नलिखित में से किस देश की मदद से बनाया गया था? तो वो बनाया गया था सोवियत संघ की मदद से। भिलाई, जिसे शॉर्ट में कहते हैं बीएसपी, भिलाई इस्पात संयंत्र भारतीय रेलवे के लिए विश्व स्तरीय रेल का भारत का एकमात्र निर्माता और आपूर्तिकर्ता यह है। यह कहाँ स्थित है पूछेगा अगर कि भिलाई इस्पात संयंत्र किस राज्य में स्थित है, तो यह छत्तीसगढ़ राज्य में है। यह कहाँ स्थित है? तो यह छत्तीसगढ़ में स्थित है। यह सोवियत संघ की मदद से बनाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न, पेंच, पेंच नदी भारत परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य की संयुक्त परियोजना है? तो पेंच नदी परियोजना यह मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र राज्य की संयुक्त परियोजना है। पेंच नदी परियोजना मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र राज्य का संयुक्त परियोजना है। अगर आप वीडियो से जुड़े हैं तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करें। नेक्स्ट प्रश्न, भारत और चीन के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो भारत और चीन के बीच कौन सी सीमा रेखा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, SSC का फेवरेट प्रश्न है और यूपी पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में भी यह प्रश्न यहाँ से डायरेक्ट पूछा जाता है। इस बार भी दो, जो सत्रह और अठारह फरवरी का एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था, आप जाकर देख सकते हैं। तो भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा स्थित है? तो भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा स्थित है। रेड क्लिफ रेखा किस राज्य कहाँ स्थित है? तो रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच स्थित है रेड क्लिफ। पाक जल डमरू यह श्रीलंका को और भारत से अलग करती है। कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? देखिए ध्यान से देखें, कर्क रेखा किस भारतीय राज्य से नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। कर्क रेखा भारत के मित्र पर गमछा झाड़। कौन कौन से राज्य? तो देखिए मी से मिजोरम, ती से त्रिपुरा, प से पश्चिम बंगाल, र से राजस्थान, ग से गुजरात, म से मध्य प्रदेश, छ से छ से छत्तीसगढ़ और झा से झारखंड। तो किस राज्य से नहीं गुजरती है? तो देखिए त्रिपुरा है ही, तरह मित्र है तो त से त्रिपुरा है, राजस्थान भी है पर और छत्तीसगढ़ भी है, लेकिन उड़ीसा राज्य से नहीं गुजरती है। कर्क रेखा किस भारतीय राज्य से नहीं गुजरती? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। मित्र पर गमछा झार, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। तो उड़ीसा राज्य से नहीं। भारतीय खनिजों का भंडार, देखिए भारतीय बताना है कि भारतीय खनिजों का भंडार, भारतीय खनिजों का भंडार किसे कहा जाता है? तो देखिए इसमें से बताना है कि भारतीय खनिजों का भंडार किसे कहा जाता है। भारतीय खनिजों का भंडार किसे कहा जाता है? तो भारतीय खनिजों का भंडार किसे कहेंगे? छोटा नागपुर का पठार को, या बुंदेलखंड पठार को, या मालवा के पठार को, या बघेलखंड के पठार को। तो देखिए भारतीय खनिजों का भंडार हम कहते हैं छोटा नागपुर पठार को। छोटे नागपुर पठार को भारतीय खनिजों का भंडार कहा जाता है। छोटा नागपुर पठार को भारतीय खनिजों का भंडार कहा जाता है। छोटा नागपुर पठार उत्तर पश्चिम छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाएंगे। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, यह प्रश्न डायरेक्ट पूछा जाता है। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी, SSC GD का यह फेवरेट, SSC का फेवरेट क्वेश्चन है। तो भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वह है अनाईमुड़ी। अनाईमुड़ी भारतीय प्रायद्वीप जो पश्चिम घाट और दक्षिण भारत की है, यह सबसे ऊंची चोटी है। यह केरल के इडुक्की जिले में स्थित है। पूछेगा यह किस राज्य में है? तो यह केरल राज्य में है। किस जिले में है? तो यह इडुक्की जिले में स्थित है। किस जिले में है? तो यह इडुक्की जिले में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, नर्मदा और ताप्ती, नर्मदा और ताप्ती किस ओर बहती हैं? तो नर्मदा और ताप्ती भारत की दो ऐसी नदियां हैं जो पश्चिम की तरफ बहती हैं। देखिए नर्मदा और ताप्ती के अलावा सभी लोग सभी पूरब से पश्चिम बहती हैं, लेकिन नर्मदा और नर्मदा और ताप्ती किस ओर बहती हैं? तो यह पश्चिम ओर बहती हैं। प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदियां कौन कौन सी है? तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी हैं जो पूरब की ओर बहती हैं और बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं, और यह बंगाल की खाड़ी में नर्मदा और ताप्ती नहीं गिरती। ने-, नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? तो बताना है कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं, सही नहीं, नहीं है, नहीं लगती है। तो किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? तो श्रीलंका के साथ। श्रीलंका के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है।
हम आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद है इसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जोड़ दीजिए। वीडियो से रिलेटेड आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं ये भी बताएं। RK ROJGAR STUDY, यह क्लास आप RK ROJGAR STUDY YouTube channel पे देख रहे थे। चेक प्ले लिस्ट, अगर आप वीडियो जुड़े तो प्ले लिस्ट जरूर चेक करें। Join Telegram for free PDF, PDF पाने के लिए टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े, वहाँ से आप इन प्रश्नों का हम पहले प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ अपलोड कर देते हैं, तो वहाँ से आप प्रश्नों का प्रैक्टिस कर सकते हैं और बाद में सोल्यूशन के लिए हम वीडियो देख सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, वीडियो पसंद इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो से जुड़ने के लिए धन्यवाद।